Hi everyone, welcome back. My name is Galaxy Parmar और आज है हमारा lecture number 12 of chapter number 1 linear equation in two variable. तो आज के वीडियो में हम लोग practice set 1.5 स्टार्ट करने वाले हैं। यस, तो चलो फटाफट स्टार्ट करते हैं। तो अगर अभी तक आपने Telegram group ज्वाइन नहीं किया है तो वो आप Telegram group वगैरह सब ज्वाइन कर लेना, वहां पे आपको सारे स्टडी मटेरियल्स मिलेंगे। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। अब यहाँ पे देखो ये हमारा लास्ट प्रैक्टिस सेट है, that is practice set 1.5। और ये जो प्रैक्टिस सेट है ना, इसमें क्या है, एप्लीकेशन ऑफ साइमल्टेनियस इक्वेशन है। अब एप्लीकेशन का मतलब क्या होता है, एप्लीकेशन का मतलब होता है अप्लाई करना। तो यानी कि देखो जो हमने ये साइमल्टेनियस इक्वेशन देखा तो इसको हम लोग रियल लाइफ में कहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं और कौन से क्वेश्चंस को सॉल्व करने में हमारी ये मदद करते हैं, वो हम देखने वाले हैं इस प्रैक्टिस सेट में, ठीक है। तो चलो practice set 1.5 स्टार्ट करेंगे। Let's see कि आज हमारे कितने सम्स होते हैं। तो बस आपको क्या करना है, देखो ये जब एप्लीकेशन आ जाता है ना तो बहुत बच्चे घबरा जाते हैं, उनसे ये सॉल्व नहीं होते हैं और वो है ना पहले ही हार मान ला, हार मान जाते हैं और ऐसे बोलते हैं कि अरे अरे ये तो हमसे नहीं होगा। अरे आप उसको क्वेश्चन को पढ़ो ना, क्वेश्चन को पढ़ो, क्वेश्चन को समझो। अगर देखो एक बारी में समझ में नहीं आता है ना तो क्वेश्चन को दूसरी बार पढ़ो, दूसरी बार पढ़ो क्या होता है, दूसरी बार पढ़ो, और उसके बाद अगर दूसरी बार भी समझ में नहीं आता है तो तीसरी बार पढ़ो, ठीक है। थोड़ा सा आपको क्या करना पड़ेगा, क्वेश्चन को कम से कम 3 से 4 बार पढ़ना पड़ेगा, उसके बाद वो समझ में आएगा। और जब वो समझ में आ जाएगा तो उसको मैथमेटिकल फॉर्म में आपको लिखना है और फिर आपको सॉल्व करना है और उसका सोल्यूशन निकालना है, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहला काम क्या करना है, you have to read the question. Question को रीड ही नहीं करना है, उसको समझना है। और जब एक बार आपको समझ में आ जाएगा ना, उसके बाद आप उसको मैथमेटिकल फॉर्म में लिखना स्टार्ट करो, ठीक है। ओके, तो अब देखो हम लोग क्वेश्चन को बहुत अच्छे से पढ़ेंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन देखो क्या है, two numbers differ by 3। Okay, यहाँ पे क्या बोला है कि जो दो नंबर्स है ना, डिफर का मतलब क्या होता है, डिफरेंस, ठीक है। अब देखो यहाँ पे ना मैं कुछ टर्म आपको पहले ही बता देती हूँ, ये क्वेश्चन को पढ़ने से पहले मैं कुछ टर्म बता देती हूँ। जैसे कि यहाँ पे देखो अगर आपको क्या आता है, सम आता है, तो सम का मतलब क्या होता है बच्चा पार्टी, सम का मतलब होता है एडिशन करना, यानी कि प्लस करना, सिंपल सी भाषा में बोले तो। अगर सपोज करो कि आपको क्या दिखता है क्वेश्चन में, डिफर दिखता है, तो डिफर का मतलब होता है डिफरेंस और डिफरेंस का मतलब होता है सब्ट्रैक्शन, यानी कि आपको क्या करना है, सब्ट्रैक्शन करना है। ओके, डिफर का मतलब होता है सब्ट्रैक्शन। और अगर सपोज करो कि आपको क्वेश्चन में दिखता है प्रोडक्ट, आपको प्रोडक्ट वर्ड नजर आता है या टाइम्स वर्ड नजर आता है, ठीक है, टाइम्स भी नजर आ सकता है, तो इसका मतलब होता है मल्टीप्लाई करना। क्या करना, मल्टीप्लाई करना, ठीक है। तो ये थोड़ी सी बेसिक चीजें है जो आपको पता होनी चाहिए। चलो अभी हम लोग फिर से क्वेश्चन को पढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या दिया है देखो, टू नंबर्स डिफर बाय 3। अब इसका मतलब क्या है कि दो नंबर है और उनके बीच में जो डिफरेंस है ना वो क्या है, थ्री है। अब इसका मतलब क्या होगा कि जब हम वो दो नंबर्स को क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे ना, तो हमको क्या मिलेगा, थ्री मिलेगा। हाँ, इसका मतलब ये है कि जो दो नंबर है ना, जब हम उसको सब्ट्रैक्ट करेंगे ना तो हमको थ्री मिलेगा। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं, क्या दिया है, ये हमारी फर्स्ट कंडीशन हो जाएगी। तो यहाँ पे है ना दो कंडीशन दिए होंगे और जब हम वो दो कंडीशन को मैथमेटिकल फॉर्म में लिखेंगे ना तो हमको दो linear equation in two variable मिलेंगे। और फिर जब हम वो दो linear equation in two variable को सॉल्व करेंगे, किससे सॉल्व करेंगे, एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व करेंगे, और फिर हमको हमारे जो आंसर्स है वो मिल जाएंगे। ये ऐसा पूरा, ऐसा पूरा प्रोसेस चलता है, ठीक है। चलो अभी देखते हैं आगे क्या लिखा है। The sum of twice the smaller number and thrice the greater number is 19। यानी कि यहाँ पे देखो, यहाँ पे एक और एक कंडीशन दी है। चलो इस कंडीशन को हम लोग बाद में थोड़ा सा अच्छे से समझेंगे। बाद में समझेंगे मतलब क्या, इसको मैथमेटिकल फॉर्म में जब लिखेंगे ना तब समझेंगे। लेकिन यहाँ पे देखो, ये कंडीशन को रीड करते टाइम हमको क्या पता चला, अरे यहाँ पे क्या है, कोई स्मॉलर नंबर है और कोई ग्रेटर नंबर है। यानी कि यहाँ पे देखो, सबसे पहले तो हमको ये तो पता था कि दो नंबर्स है। अब वो दो नंबर्स में से कौन सा होगा, एक होगा हमारा बड़ा नंबर और एक छोटा नंबर, बरोबर। ओके, तो यहां से ये भी समझ में आ गया कि एक बड़ा नंबर और छोटा नंबर है। और फिर आगे क्या बोला है, फाइंड द नंबर्स, यानी कि वो जो बड़े छोटे नंबर्स है ना, यस, जो बड़े मियाँ और छोटे मियाँ है ना, उनको हमको फाइंड करना है। तो चलो सोल्यूशन स्टार्ट करेंगे। तो सोल्यूशन सबसे पहले स्टार्ट होता है लेट से, यानी कि सपोज से स्टार्ट होता है। पहले हमको सपोज करना पड़ेगा, पहले हमको लेट लेना पड़ेगा कि जो हमारे दो नंबर्स है वो कौन-कौन से है। तो यहाँ पे हम लोग लेट ले लेते हैं, let the greater number be x. Okay, तो यहाँ पे हम लोग ग्रेटर नंबर को ले लेते हैं एक्स। तो let the greater number be x and smaller number be y. Okay, and जो हमारा छोटा नंबर है उसको हम लोग ले लेते हैं वाई। और अभी हमको इसी एक्स और वाई की वैल्यू फाइंड करनी है। ओके, एक्स और वाई की वैल्यू फाइंड करनी है। ओके, चलो अब यहाँ पे देखो ये फर्स्ट कंडीशन है। तो फर्स्ट कंडीशन हमारी क्या है, तो यहाँ पे लिखेंगे बाय फर्स्ट कंडीशन। तो जो हमारी फर्स्ट कंडीशन है इसको हम लोग मैथमेटिकल फॉर्म में लिखेंगे। तो यहाँ पे देखो क्या बोला है, two numbers differ by three, जो मैंने आपको पहले भी बता दिया था। इसका मतलब क्या होता है, two numbers differ by three का मतलब होता है कि जो हमारे दो नंबर्स है ना उनके बीच में जो डिफरेंस है वो थ्री है। यानी कि जब हम वो दो नंबर्स को सब्ट्रैक्ट करेंगे ना तो हमको थ्री मिलेगा। तो यहाँ पे देखो अगर हमने क्या किया, ये जो हमारे दो नंबर्स हैं इनको अगर हमने सब्ट्रैक्ट किया तो हमको थ्री मिलेगा। तो चलो इसको हम लोग मैथमेटिकल फॉर्म में लिखते हैं, that is x minus y will be equal to three, क्योंकि हमने जो हमारे दो नंबर्स है वो कौन से लिए हैं, एक्स एंड वाई लिए हैं। उसमें एक्स क्या है, बड़ा है, और वाई क्या है, छोटा है। तो जब हम बड़ा नंबर माइनस छोटा नंबर करते हैं तब जाके हमको पॉजिटिव आंसर मिलता है, राइट। तो यहाँ पे हमको लिखना पड़ेगा x minus y is equal to three और ये हमारा आ जाएगा इक्वेशन नंबर वन। तो ये देखो, ये जो हमारी फर्स्ट कंडीशन है ना, ये देखो ये हमारी फर्स्ट कंडीशन है, इसको हमने मैथमेटिकल फॉर्म में लिखा तो हमको ये पहला linear equation in two variable मिल गया है, ठीक है।
ओके, अब हम हमारी दूसरी कंडीशन रीड करेंगे, हम दूसरी कंडीशन को रीड करेंगे और हम उसको मैथमेटिकल फॉर्म में लिखेंगे। तो यहाँ पे अभी हम लोग नेक्स्ट क्या करेंगे, नेक्स्ट हम लोग लिखेंगे बाय सेकेंड कंडीशन। तो लेट्स सी कि हमारी जो सेकेंड कंडीशन है वो क्या है। तो रीड करते हैं क्या बोला है, the sum of twice the smaller number and thrice the greater number is 19। ओ हो हो, अब यहाँ पे देखो मैंने ऊपर आपको बताया था सम मतलब क्या, सम मतलब एडिशन करना। ओके, तो यहाँ पे हमको क्या करना है, सम करना है, यानी कि यहाँ पे हमको ऐड करना है। किसको ऐड करना है, चलो एक बार फिर से पढ़ते हैं क्या बोला है, the sum of twice the smaller number. देखो यहाँ पे एक चीज भी बता देती हूँ और, ट्वाइस मतलब क्या, टू से मल्टीप्लाई करना, और ट्राइस से मतलब, ट्राइस मतलब क्या, ट्राइस मतलब थ्री से मल्टीप्लाई करना, ठीक है। तो चलो फिर से एक बार रीड करेंगे, the sum of twice the smaller number, oh the sum of twice the smaller number, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, ट्वाइस द स्मॉलर नंबर लेंगे, और स्मॉलर नंबर हमारा क्या है, वाई, तो twice the smaller number and thrice the greater number. Thrice मतलब थ्री से मल्टीप्लाई करना है, तो थ्री से किसको मल्टीप्लाई करना है, ग्रेटर नंबर को मल्टीप्लाई करना है, क्योंकि क्या लिखा है, ट्राइस द ग्रेटर नंबर, तो ट्राइस द ग्रेटर नंबर, और ग्रेटर नंबर है हमारा सॉरी एक्स, ग्रेटर नंबर क्या है, एक्स है। तो यहाँ पे क्या बोला है, सम ऑफ, इसको देखो रीड करो, sum of twice the smaller number and thrice the greater number is what, is equal to what, is 19। तो ये हमारी कंडीशन है सेकेंड वाली, जिसको हमने मैथमेटिकल फॉर्म में लिख दिया है। थोड़ा सा अच्छे से फिर से पढ़ो, आपको समझ में आ जाएगा। देखो सम ऑफ मतलब क्या, सम मतलब प्लस करना। अब हमको किसका प्लस करना है, यानी कि कौन से दो जो है जिसको हम ऐड करने वाले हैं, तो यहाँ पे बोला है the sum of twice the smaller number and thrice the greater number is equal to what, 19। अगर आप ये मल्टीप्लाई के साइन नहीं लगाते हो ना तो भी चलेगा, आप डायरेक्टली ऐसे भी लिख सकते हो। देखो मैं आपको बताती हूँ, सब कुछ आपको बताऊंगी। यहाँ पे देखो सम ऑफ, सम मतलब प्लस करना, sum of what, sum of twice, twice मतलब टू से मल्टीप्लाई करना। अब किसको मल्टीप्लाई करना है, तो यहाँ पे क्या लिखा है, ट्वाइस द स्मॉलर नंबर, तो स्मॉलर नंबर को मल्टीप्लाई करोगे और स्मॉलर नंबर तो हमने लिया है वाई, ठीक है। तो sum of twice the smaller number and thrice the greater number. Thrice मतलब क्या, थ्राइस मतलब थ्री से मल्टीप्लाई करना। अब थ्री से किसको मल्टीप्लाई करना है, तो ग्रेटर नंबर को, और ग्रेटर नंबर हमने लिया है एक्स, तो यानी कि यहाँ पे आ जाएगा three x, and that is equal to what, that is equal to बच्चा पार्टी 19। तो यहाँ पे देखो ये 19, और यहाँ पे देखो ये हमको हमारा दूसरा linear equation in two variable मिल चुका है। तो जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया है, दो कंडीशन दिए रहेंगे, उस दो कंडीशन को हम लोग मैथमेटिकल फॉर्म में जब लिखेंगे तो हमको दो linear equation in two variable मिलेंगे, और फिर हम अब इसको एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व करेंगे और सब हमको जो चाहिए वो मिल जाएगा, ठीक है। तो अब देखो इस कंडीशन को मैं थोड़ा सा और अच्छे से लिखना चाहती हूँ, एक बार फिर से मैं लिख देती हूँ, sum of twice the smaller number and thrice the greater number is equal to 19। लेकिन मैं इसको इक्वेशन नंबर 2 अभी नहीं दूंगी। क्यों नहीं दूंगी? क्योंकि आपको याद होगा एलिमिनेशन मेथड से हम लोग आगे सॉल्व करेंगे ना। तो यहाँ पे देखो पहला जो हमारा टर्म होगा वो x वेरिएबल वाला होना चाहिए, तो मैं क्या करूंगी, ये जो 3x है ना इसको यहाँ पे लेके आ जाती हूँ और 2y को यहाँ पे लेके आ जाती हूँ, तो ये हो जाएगा 3x प्लस 2y, ठीक है। क्योंकि हमारा पहला x वेरिएबल वाला टर्म होगा ना, इसलिए मैंने उसको पहले x लिखा और वो y को बाद में लिखा, and that is equal to 19। और अब हाँ हम इसको दे देंगे इक्वेशन नंबर 2। क्लियर है? तो यहाँ पे देखो मैं फिर से बताती हूँ, हमारे जो दो इक्वेशन है वो कौन से है, ध्यान से सुनना। अरे कहाँ गया स्केल, नहीं आ, क्या चाहिए, हाँ ये चाहिए, डब्बा चाहिए मुझे। तो ये देखो ये डब्बा नंबर 1, अरे यार ये डब्बा ऐसा आ गया, चलो कोई बात नहीं, लेकिन ऐसा डब्बा नहीं चाहिए हमको, हमको तो वैसा वाला डब्बा चाहिए था। चलो रेड में कर लेते हैं। तो ये हमारा डब्बा नंबर 1, अब ये देखो ये हमारा डब्बा नंबर 2, ठीक है। तो ये हमारे दो मेन इक्वेशंस है। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो ये जो 3x और 2y है ना, उसको हमने बस अदला बदली किया है, हमने कोई शि-, अ, हमने उसको कोई शिफ्ट नहीं किया है, तो इनकी साइन सेम नहीं, अ, साइन नहीं बदली होगी, हमने सिर्फ इनको अदला बदली किया है, ठीक है। 3x को पहले लिख दिया, 2y को बाद में लिख दिया, अदला बदली किया है। तो ऐसा मत समझना कि अरे आपने तो साइन चेंज ही नहीं किया, आपने 3x को उधर शिफ्ट किया तो साइन तो चेंज ही नहीं किया। अरे भाई शिफ्ट नहीं किया है, अदला बदली किया है यार, थोड़ा समझो, अदला बदली और शिफ्ट में डिफरेंस होता है। तो अभी इन देखो इक्वेशन नंबर 1 और 2 को हम लोग क्या करेंगे, एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व करेंगे। एलिमिनेशन मेथड तो बच्चा पार्टी याद ही होगा। सबसे पहले क्या करना है हमको, कोई भी एक वेरिएबल का कोएफिशिएंट सेम करना है। तो अभी आप ही दिमाग लगाओ कि यहाँ पे देखो, यहाँ पे अगर इक्वेशन नंबर 2 में देखोगे तो y वेरिएबल जो है इसका कोएफिशिएंट यहाँ पे क्या है, 2 है। तो अगर सपोज करो हमको भी यहाँ पे इक्वेशन नंबर 1 में y वेरिएबल का कोएफिशिएंट सेम चाहिए, तो मतलब यहाँ पे 2 चाहिए हमको। तो अगर हमको यहाँ पे 2 चाहिए तो हम क्या करेंगे, जो इक्वेशन नंबर 1 है उसको मल्टीप्लाई बाय क्या करेंगे, 2 कर देंगे। तो जब हम लोग मल्टीप्लाई बाय 2 करेंगे ना इक्वेशन नंबर 1 को, तो y वेरिएबल के कोएफिशिएंट सेम हो जाएंगे। आई होप मैं ये मान के चल रही हूँ कि आपको एलिमिनेशन मेथड आता है बच्चा पार्टी, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे अभी मल्टीप्लाइंग इक्वेशन नंबर 1 बाय 2, ठीक है। चलो मैं फटाफट लिख देती हूँ। तो यहाँ पे देखो इक्वेशन नंबर 1 को मल्टीप्लाई बाय 2 करेंगे तो 2 इंटू एक्स, देखो ये जो 2 है ना वो सारे टर्म से मल्टीप्लाई होगा। तो यहाँ पे इसको देखो इमेजिन करो ऐसे 2x के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा तो 2x हो गया, फिर माइनस साइन है बीच में, 2 इंटू वाई क्या हो जाएगा, 2y हो जाएगा, and that is equal to both side multiply करेंगे, ठीक है। Multiplying, multiplying equation 1 by 2 on both side, ये भी याद रखना दोनों तरफ मल्टीप्लाई होगा, ठीक है, ऑन बोथ साइड। तो यहाँ पे देखो 2 इंटू 3 क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा 6। तो ये जो इक्वेशन नंबर 1 है वो चेंज हो जाएगा अभी किसमें, इक्वेशन नंबर थ्री में, ठीक है, इक्वेशन नंबर थ्री में चेंज हो गया। तो अभी देखो यहाँ पे ये एक्स्ट्रा जो चीज है वो मैं रफ कर देती हूँ। अभी देखो जो हमारे मेन जो दो इक्वेशन है वो है इक्वेशन नंबर टू और इक्वेशन नंबर थ्री, क्योंकि इक्वेशन नंबर वन जो है वो इक्वेशन नंबर थ्री में चेंज हो गया है। अब एलिमिनेशन मेथड का नेक्स्ट स्टेप क्या है कि हमको साइन को चेक करना है। जैसे कि यहाँ पे देखो ये जो हमारे दोनों टर्म्स है इनके जो साइन है वो क्या है, देखो साइन अलग है, एक प्लस में है यहाँ पे और एक माइनस में है। तो जब साइन अलग होते हैं तो इसका मतलब हम क्या करेंगे, ये दोनों इक्वेशन को ऐड करेंगे, क्योंकि ए फॉर अलग ए फॉर ऐड। तो यानी कि अभी हम बोलेंगे adding equation number two and three, ठीक है। आई होप आपको एलिमिनेशन मेथड आता है, ठीक है। तो यहाँ पे लिखेंगे अभी हम लोग adding equation number two and three. तो चलो अभी इक्वेशन नंबर टू को हम लोग लिखते हैं। तो equation number two three x plus two y is equal to nineteen और इक्वेशन नंबर थ्री को इसके नीचे लिखेंगे हम लोग, तो ये है हमारा two x minus two y is equal to six. तो एडिशन बहुत इजी होता है, ज्यादा झंझट नहीं होता है। तो nineteen, mine, sorry, nineteen plus six करना पड़ेगा, बरोबर। तो नाइनटीन प्लस सिक्स कितना होगा, नाइनटीन प्लस सिक्स होगा, क्योंकि एडिशन हो रहा है ना, नाइनटीन प्लस सिक्स होगा ट्वेंटी फाइव। ये plus two y minus two y हो गया cancel, three x plus two x हो जाएगा फाइव एक्स, ठीक है। आप इसके नीचे भी लिख सकते हो, मैंने यहाँ पे लिख दिया, नहीं तो कोई बच-, बहुत बच्चों को ऐसा लगेगा अरे अपने फाइव एक्स इतना दूर क्यों लिख दिया, तो लो इसके नीचे लिख देती हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे देखो ये एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है, आपके दिमाग में तो क्लियर है ना हमको क्या करना है, वो एक्स और वाई की वैल्यू फाइंड करनी है, क्योंकि वो एक्स वाई जो है ना वही हमारे नंबर्स है जो यहाँ पे देखो फाइंड करने के लिए बोले हैं, ठीक है। तो यहाँ पे चलो देखते हैं, तो ये फाइव मल्टीप्लाई में है तो यहाँ पे डिवाइड में आ जाएगा, तो दैट इज फाइव वन जा फाइव फाइव जा twenty five, that is x is equal to हमको मिल गया फाइव। अभी हम क्या करेंगे, ये जो x is equal to five है वो पुट करेंगे हम लोग, कोई भी इक्वेशन में पुट कर सकते हैं। तो put x is equals to five in equation number one, equation number one में पुट कर देते हैं, ठीक है। तो इक्वेशन नंबर वन क्या है, x minus y is equals to three, तो चलो पुट करते हैं, तो x minus y is equal to three, तो x के जगह पे फाइव पुट किया, minus y is equal to three. अब हम क्या करेंगे देखो, अब हम क्या करते हैं, ये जो प्लस फाइव है उसको यहाँ पे शिफ्ट कर देते हैं, तो ये माइनस वाई यहाँ पर ही रहेगा इज इक्वल्स टू थ्री, और ये देखो ये प्लस फाइव जो है वो यहाँ पे शिफ्ट हो जाएगा तो ये हो जाएगा माइनस फाइव, तो that is minus y is equal to, अब यहाँ पे देखो थ्री माइनस फाइव क्या होगा, थ्री माइनस फाइव होगा बच्चा माइनस टू, ठीक है, माइनस टू होगा क्योंकि ग्रेटर नंबर साइन भी लगेगी, तो ये माइनस ये माइनस हो गया cancel, that is y is equal to हमको मिल गया टू, ओके, y हमको मिल गया टू। अब देखो इसको हम लोग दूसरे वे में भी सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि बहुत बच्चों के ना सबके अलग अलग दिमाग होते हैं, तो कुछ बच्चे ऐसे भी सॉल्व कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे देखो फिर से लिख देती हूँ मैं इक्वेशन नंबर वन को, और यहाँ पे देखो x के जगह पे हम लोग फाइव पुट करेंगे, तो x के जगह पे फाइव पुट किया, minus y is equal to three. अब यहाँ पे क्या किया हमने, ये जो प्लस फाइव है उसको यहाँ पे शिफ्ट किया तो ये माइनस फाइव हो गया। आप ऐसे भी कर सकते हो कि नंबर नंबर को एक तरफ कर दो और जो वेरिएबल है उसको दूसरी तरफ कर दो, जैसे कि हम ऐसे भी कर सकते थे, ये प्लस थ्री है ना इस तरफ शिफ्ट हो जाएगा तो ये हो जाएगा माइनस थ्री, ठीक है, और इक्वल टू साइन, और ये जो माइनस वाई है वो इधर शिफ्ट हो जाएगा तो ये हो जाएगा प्लस वाई।
ओके, तो ये माइनस वाई जो है वो इधर शिफ्ट हो जाएगा तो ये हो जाएगा प्लस वाई ऐसे। तो फाइव माइनस थ्री क्या हो गया, two, two is equal to y, तो देयरफॉर हमको y इज इक्वल टू मिल गया टू। देखो आप ऐसे भी कर सकते हो, ऐसे भी कर सकते हो, आंसर तो आपका टू ही आने वाला है, चाहे कुछ भी हो, ठीक है। तो ये मैं रफ कर देती हूँ, दो दो नहीं दिखना चाहिए वरना ऐसा लगेगा कि बहुत बड़ा ही है। तो ये हो गया, x की वैल्यू मिल गई फाइव, y की वैल्यू मिल गई टू, और x जो था वो हमारा देखो याद करो ये हमारा क्या था, बिगर नंबर था, और ये हमारा क्या था, स्मॉलर नंबर था, यानी कि जो हमारा बिगर नंबर है वो है फाइव और जो स्मॉलर नंबर है वो है टू, ओके। और यहाँ पे देखो ये जो वैल्यूज है क्या वो राइट है कि नहीं, वो कैसे पता चलेगा, तो यहाँ पे देखो ये जो कंडीशन है ना इसको याद करो। कंडीशन क्या था कि टू नंबर डिफर बाय थ्री, यानी कि जो दो नंबर्स है उनका डिफरेंस थ्री होना चाहिए। तो क्या ये जो हमारे दो नंबर्स मिले हमको, क्या इनका डिफरेंस थ्री है क्या? हाँ थ्री है। फाइव में से टू को निकालो, फाइव में से टू को माइनस करो, कितना मिलेगा, थ्री मिलेगा। तो इनके बीच में जो डिफरेंस है वो क्या है, थ्री है। तो मतलब ये हमारा राइट सोल्यूशन है। तो देयरफॉर आप लोग लिख सकते हो therefore, therefore the two numbers are, ऐसे लिख दो लास्ट में आपको ना एक सेंटेंस लिखना चाहिए, therefore the two numbers are five and two, ठीक है, फाइव एंड टू। आई होप आपको समझ में आ गया होगा, अगर नहीं समझता है तो एक बार दो बार जरूर फिर से देखना, ठीक है। मैंने पूरी कोशिश की है कि मैं सब कुछ आपको बता दूं। चलो अभी हम करते हैं हमारा नेक्स्ट वन। नेक्स्ट वन अगर देखोगे तो देयर इज वन, uh, लाइक एक कुछ, uh, क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं इसको, क्या बोले क्या, एक कुछ फिगर जैसा दिख रहा होगा आपको, राइट। कंप्लीट द फॉलोइंग करके लिखा है। ओ हमको क्या करना है, मतलब ऐसे समझो कि ये एक फ्लो चार्ट है, ये मतलब हम लोग क्या करेंगे, इसको फॉलो करेंगे एंड वी विल सी कि क्या क्या इंस्ट्रक्शन दिया है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या बोला है, आई एम रेक्टेंगल, जैसे कि मैं हूँ गैलेक्सी वैसे ये है रेक्टेंगल, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा है आई एम रेक्टेंगल, ठीक है बाबा हमको पता चल गया भाई तू रेक्टेंगल है, तो ये हमारा रेक्टेंगल है। उसके बाद देखो यहाँ पे एरो जा रहा है, एरो इस तरफ जा रहा है। तो नेक्स्ट हमको यहाँ पे क्या दिया है, find the values of x and y. Okay, हमको क्या करना है, एक्स और वाई की वैल्यू फाइंड करनी है। एंड देन नीचे एरो जा रहा है तो नीचे नेक्स्ट एरो क्या बोल रहा है, find my perimeter and area. यानी कि ये कौन बोल रहा है, ये रेक्टेंगल बोल रहा है। रेक्टेंगल बोल रहा है कि मेरा पेरीमीटर और एरिया फाइंड करो। अच्छा ठीक है, कर लेंगे। पहले तो हमको देखो एक्स और वाई फाइंड करना है, ठीक है, एक्स और वाई फाइंड करना है, चलो अच्छी बात है। फिर हम लोग को पेरीमीटर और एरिया फाइंड करना है इस रेक्टेंगल का। तो आपको है ना, जैसे ही रेक्टेंगल आपने सुना ना, वैसे ही आपके दिमाग में रेक्टेंगल के सारे प्रॉपर्टीज, सारे फॉर्मूलाज जो है वो घूमना चालू हो जाने चाहिए। जैसे कि मेरे तो ऑलरेडी घूमना चालू हो गए कि रेक्टेंगल जो होता है उसके अपोजिट साइड्स इक्वल होते हैं, यानी कि कॉन्ग्रेंट होते हैं। और रेक्टेंगल का एरिया का फॉर्मूला क्या है, लेंथ इनटू ब्रेथ है। अच्छा, रेक्टेंगल के पेरीमीटर का फॉर्मूला क्या है, तो रेक्टेंगल का जो पेरीमीटर होता है उसका जो फॉर्मूला है that is equal to two into bracket के अंदर होगा लेंथ प्लस ब्रेथ। यस, ठीक है। तो जैसे ही रेक्टेंगल दिमाग में आता है तो सब कुछ आपका दिमाग में चालू हो जाना चाहिए रेक्टेंगल के बारे में सारी प्रॉपर्टीज। चलो ये तो ठीक है, लेकिन हम लोग, अरे काय झाला, हाँ, लेकिन हम लोग ये एक्स और वाई की वैल्यू कैसे फाइंड करेंगे?
अब यहाँ पे देखो थोड़ा सा दिमाग लगाओ, यहाँ पे ये क्या है, रेक्टेंगल है, यानी कि जो हमारा ये क्वाड्रिलेटरल है that is rectangle, and what we know कि उसके जो अपोजिट साइड्स होते हैं वो कॉन्ग्रेंट होते हैं। और यहाँ पे अगर देखोगे तो ये अपोजिट साइड है, जैसे कि ये वाली जो साइड है इसका जो, इसका जो लेंथ है वो देखो कुछ ये एक्सप्रेशन के फॉर्म में दिया है, मैथमेटिकल एक्सप्रेशन के फॉर्म में दिया है। वैसे ही यहाँ पे देखो ये जो रेक्टेंगल का ये जो लेंथ है इसका भी जो, अ, लेंथ है वो मैथमेटिकल एक्सप्रेशन के फॉर्म में दिया है, और ये जो लेंथ है और ये जो लेंथ है वो इक्वल होगा बिकॉज अपोजिट साइड जो होते हैं रेक्टेंगल के वो तो इक्वल होते हैं, दैट इज कॉन्ग्रेंट होते हैं। वैसे ही अगर आप लोग नेक्स्ट देखोगे तो यहाँ पे देखो ये रेक्टेंगल के दोनों क्या है, ब्रेथ है, और यहाँ पे देखो ब्रेथ का जो, अ, वैल्यू दिया है वो मैथमेटिकल फॉर्म में दिया है। और जैसे कि हमको तो पता है कि जो रेक्टेंगल है उसके जो ये अपोजिट साइड से कॉन्ग्रेंट होते हैं, तो हम उसी चीज का यूज करेंगे एंड हमको है ना क्या मिलेगा, देखो मैं आपको बताती हूँ, टेंशन मतलब बहुत इजी क्वेश्चन है, मतलब इससे इजी क्वेश्चन कुछ नहीं है ये पूरे प्रैक्टिस सेट में। अब देखो जैसे कि हम यहाँ पे बोलेंगे, बहुत इजी है, यहाँ पे देखो मैं आपको लिख के भी दिखाती हूँ। यहाँ पे हम बोलेंगे कि the given quadrilat-, uh, the given quadrilateral is rectangle, ठीक है, ऐसे थोड़ा सा अपने को भाषण लिखना पड़ेगा, तो चलो लिखते हैं द गिवन क्वाड्रिलेटरल, ठीक है, जो क्वाड्रिलेटरल है वो रेक्टेंगल है, तो द गिवन क्वाड्रिलेटरल इज रेक्टेंगल, ठीक है। तो हमको क्या क्या पता है कि opposite sides of rectangle are congruent, तो यहाँ पे लिखेंगे हम लोग opposite sides, opposite sides of rectangle are congruent, ठीक है। तो ये लिखने से क्या हो जाएगा, देखो बताती हूँ, opposite sides of rectangle are congruent, ठीक है, बने रहना, इंटरेस्टिंग है बहुत, तो भागो मत, थोड़ा सा ऐसे पेशेंट रखो, कंसिस्टेंट रहो, सब कुछ हो जाएगा आपका। Opposite sides of rectangle are congruent, तो यहाँ पे देखो ये जो हमारी साइड है और ये जो साइड है they are opposite side, so they will be congruent, right. तो यानी कि यहाँ पे देखो ये जो साइड है इसका जो लेंथ, मतलब इसका जो लेंथ है वो मैथमेटिकल एक्सप्रेशन के फॉर्म में दिया है, that is two x plus y plus eight, ठीक है। तो ये जो लेंथ होगा दैट इज इक्वल टू ये वाला length, because opposite sides of the rectangle are congruent, तो यानी कि ये जो होगा that is equal to what, four x minus y, four x minus y. तो जब हम, जब हम इसको क्या करेंगे, सिंप्लीफाई करेंगे ना, तो हमको क्या मिलेगा, एक linear equation in two variable मिलने वाला है। यस, आपने सही सुना। जब अभी देखो अब हम इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करेंगे तो we will get our first linear equation in two variable. Okay, then what we will do next, जैसे कि आपको पता है कि ये वाला जो साइड होगा और ये वाला जो साइड होगा ये इक्वल हो गए, तो ये जो साइड है इसका जो लेंथ है वो है टू वाई, तो टू वाई लिखेंगे and that is equal to ये वाला जो हमारा साइड है इसका जो लेंथ है वो क्या है, एक्स प्लस फोर, तो that is equal to x plus four, because opposite sides are equal, तो we can definitely, uh, put equal to sign between them, ठीक है, क्लियर है इतना? ओके, तो अब वही मैं बोल रही हूँ कब से कि हम जब क्या करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे तो हमारा पहला linear equation in two variable आ जाएगा, एंड जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो हमको हमारा दूसरा linear equation in two variable मिलेगा। ओके, और फिर वो दोनों जो इक्वेशंस हो गए उसको हम लोग एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व करेंगे and we will get the value of x and y, simple. तो यहाँ पे देखो जो हमको बोला था ना find the values of x and y, वो मिल जाएगा।
उसके बाद जब हमको एक बार एक्स एंड वाई की वैल्यू मिल गई, उसके बाद क्या करना है, wait I will tell you, लेकिन पहले हम लोग एक्स और वाई की वैल्यू फाइंड करते हैं, ठीक है। तो चलो यहाँ पे मैं इसको रफ कर देती हूँ, ये मैंने सिर्फ आपको समझाने के लिए लिखा था, मैं नीचे कंटिन्यू करूंगी बाद में। तो चलो पहले इसको सॉल्व करते हैं। तो ये क्या होगा, यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान देना आप, आपको क्या करना है, वेरिएबल वेरिएबल वाले जो टर्म्स है ना उनको साइड में करो, अ, मतलब variable variable means what, X Y वाले टर्म साइड बाजू में और जो नंबर होगा वो बाजू में, ओके। जैसे कि ये एट को इधर ही रहने दो, एट इधर ही रहने दो। ये देखो ये हमारा फोर एक्स है तो पहले फोर एक्स इधर ही लिख देती हूँ, और ये जो देखो ये हमारा प्लस टू एक्स है इधर शिफ्ट हो जाएगा तो इसको हम लोग फोर एक्स के बाजू में लिख देते हैं, ठीक है, क्योंकि एक्स एक्स वाले टर्म बाजू बाजू में भी लिख देंगे ना हम लोग, हाँ ऑब्वियसली। तो ये प्लस टू एक्स से इधर शिफ्ट हो गया तो ये हो जाएगा माइनस टू एक्स। वैसे ही देखो ये माइनस वाई तो इधर ही है तो इसको इधर ही लिख दिया, और ये देखो ये प्लस वाई जो है वो इस तरफ शिफ्ट हो जाएगा तो ये हो जाएगा माइनस वाई। तो हमने क्या किया, ये जो एक्स और वाई वाले जो ये टर्म्स थे यहाँ पे, इनको हमने दोनों को यहाँ पे शिफ्ट कर दिया, क्योंकि एक्स वाई वाले टर्म को एक साइड कर दिया और ये जो नंबर है ये अकेला एट हमारा लौता कांस्टेंट है ना, तो उसको हमने इस तरफ ही रख दिया, ठीक है। अब क्या होगा, इससे क्या हो जाएगा देखो बताती हूँ। That is eight is equal to, यहाँ पे ये एक्स एक्स वाले को सॉल्व करो, four x minus two x क्या हो जाएगा टू एक्स। उसके बाद यहाँ पे ये, ये क्या होगा देखो, ये क्या होगा, माइनस वाई माइनस वाई है, ऐसा मत कर देना वाई माइनस वाई जीरो हो गया ये तो, अरे ना बाबा ये वाई की साइन देखो ना यहाँ पे, यहाँ पे माइनस है, थोड़ा सा देखो रेड कलर में कर दो, ये देखो ये माइनस साइन और ये माइनस साइन, तो ये माइनस माइनस हो गया प्लस, तो वाई प्लस वाई कितना हो जाएगा, वेरी गुड टू वाई हो गया ना ये तो, हाँ तो टू वाई हो गया, और yes greater number sign obviously minus है तो माइनस, दोनों ही हमारे इक्वल नंबर है, इनकी साइन माइनस है तो ऑब्वियसली फाइनल में माइनस लगेगा, ओके। तो दैट इज, यहाँ पे अभी देखो एक और एक चीज हमको मिल सकती है, आ, एक मिनट पहले मैं इनको इस इक्वेशन को थोड़ा सा क्या कर देती हूँ, ऐसे लिख देती हूँ। दैट इज हमारे पास क्या है, two x minus two y is equal to eight, okay. हमने इस इक्वेशन को ऐसे लिख दिया। अब देखो अगर अभी तक नहीं समझा है तो जस्ट वेट, मैं फिर से समझाती हूँ, टेंशन मत लो। हमने क्या किया देखो, हमने क्या किया, ये जो प्लस टू एक्स है इसको यहाँ पे शिफ्ट किया तो ये हो गया माइनस टू एक्स। वैसे ही ये जो प्लस वाई था इसको हमने यहाँ पे शिफ्ट किया तो ये हो गया माइनस वाई, ठीक है, क्लियर है। और हमने क्या किया, साइमल्टेनियसली जो एक्स एक्स वाले टर्म थे उनको बाजू बाजू में लिखा है, वाई वाई वाले टर्म जो थे उनको बाजू बाजू में लिखा है, तो ये सब हुआ है हमारा, ठीक है। उसके बाद अभी हम क्या कर रहे हैं, सॉल्व कर रहे हैं। तो obviously four x minus two x कितना होगा, ये four x minus two x कितना होगा, टू एक्स होगा। वैसे यहाँ पे देखो ये माइनस साइन, ये माइनस साइन प्लस हो गया, एंड वाई प्लस वाई होगा two y and greater number sign minus, ठीक है। इतना समझा, चलो वेरी गुड, बच्चे होशियार है और अच्छे से समझ में आ रहा है। अब नेक्स्ट क्या होगा, देखो नेक्स्ट क्या होगा, हमने क्या बोला, ये जो इक्वेशन है ना, इस इक्वेशन को हम लोग कैसे लिख देते हैं, ऐसे लिख देते हैं। कैसे लिख देते हैं कि two x minus two y is equal to eight. This, ये वाला स्टेप और ये वाला स्टेप कोई ज्यादा डिफरेंस नहीं है। जैसे कि देखो ऐसा कुछ होता है, अगर सपोज करो five is equal to x है तो इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं ना, that is x is equal to five.
Five is equal to x बोलो या x is equal to five बोलो, वो एक ही बात है, तो वो हमने लिखा है, ठीक है। तो eight is equal to two x minus two y बोलो या two x minus two y is equal to eight बोलो, तो वो वन एंड द सेम है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, अगर आप यहाँ पे देखोगे तो बहुत अच्छी चीज हो गई है, एंड वो क्या है कि हमको हमारा पहला linear equation in two variable मिल चुका है। यस, ये देखो ना, ये हमारा linear equation in two variable ही तो है। हाँ, लेकिन हम इसको इक्वेशन नंबर वन अभी नहीं देंगे। क्यों? क्योंकि इसको हम लोग और थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर सकते हैं। कैसे? हम अगर सपोज करो यहाँ से क्या कर देते हैं, टू को बाहर कॉमन निकाल देते हैं। तो चलो हमने टू को बाहर कॉमन भी निकाल दिया, तो ब्रैकेट ओपन, यहाँ पे क्या बचा, यहाँ पे एक्स बचा, यहाँ पे माइनस और यहाँ पे वाई बचा, क्योंकि टू बाहर कॉमन निकल गया है, ठीक है। And that is equal to eight. तो अभी ये क्या हो जाएगा, that is x minus y is equal to, ये मल्टीप्लाई में टू है, यहाँ पे आ जाएगा ये डिवाइड में two, that is x minus y is equal to two one जा टू, टू फोर जा एट, यानी कि x minus y is equal to four मिल गया। And this will be our पहला linear equation in two variable. Yes, ये हमारा क्या होने वाला है, पहला linear equation in two variable होने वाला है। इसको दे देंगे हम लोग इक्वेशन नंबर वन। और ये पहला इक्वेशन कैसे मिला, जब हमने क्या किया था, ये जो हमारा रेक्टेंगल है इसके जो लेंथ है वो क्या हो गए, कॉन्ग्रेंट हो गए, मतलब सॉरी अपोजिट साइड्स क्या हो गए, कॉन्ग्रेंट हो गए। तो हमने इसको और इसको क्या दिखाया, इक्वल दिखाया और सॉल्व किया, तो हमको हमारा पहला इक्वेशन मिल गया। Now what we will do कि अभी हम लोग क्या दिखाएंगे, दूसरी जो साइड है वो भी कॉन्ग्रेंट होगी, राइट, दूसरी अपोजिट साइड भी कॉन्ग्रेंट होगी। तो यहाँ पे हम लोग लिखते हैं, इसके बाजू में ही लिख देते हैं तो अच्छा रहेगा। तो अभी देखो हम लोग दूसरी साइड को लेते हैं, येलो कलर का गया, एक मिनट, हाँ येलो अच्छा लगता है मुझे, येलो ले लेती हूँ। हाँ अभी देखो, अभी हम क्या बोलेंगे कि ये वाली जो साइड है और ये वाली साइड है, क्योंकि अपोजिट साइड है तो ये भी इक्वल हो गए। तो ये वाली साइड जो है that is two y, two y will be equal to what, x plus four, तो that is x plus four. बस इसको सिंप्लीफाई कर लो। तो इसको सिंप्लीफाई करना तो यार दो मिनट का काम है। जैसे कि हम क्या करेंगे, हम x को इधर शिफ्ट नहीं करेंगे, हम टू वाई को इधर शिफ्ट करेंगे। क्यों ऐसा क्यों? क्योंकि मेरी मर्जी, आपको x को उधर शिफ्ट करना है तो करो, मेरे को क्या है, मेरे को तो नहीं करना है, चाहे कुछ भी हो, ठीक है। तो ये x है तो मैं इसको x को इधर ही रखूंगी, क्योंकि देखो पहला टर्म हमारा x मेरे को अच्छा लगता है, क्योंकि एलिमिनेशन मेथड में फिर वही करना है कि x वेरिएबल पहले होना चाहिए। तो मैंने सोचा कि टू वाई को ही उधर शिफ्ट कर देते ना, तो ये टू वाई है, इस तरफ शिफ्ट हो जाएगा तो ये हो जाएगा माइनस टू वाई, और ये जो हमारा प्लस फोर है वो इस तरफ शिफ्ट हो जाएगा तो ये हो जाएगा माइनस फोर, ठीक है। तो क्या किया, ये टू वाई को इधर शिफ्ट किया और प्लस फोर को इधर शिफ्ट किया, ठीक है, क्योंकि वेरिएबल वेरिएबल वाले जो होंगे वो एक तरफ होने चाहिए और जो नंबर है वो एक तरफ होना चाहिए। तो दैट इज, दैट इज इसको हम लोग बोल सकते हैं कि x माइनस टू वाई, ये जो x माइनस टू वाई है that is equal to minus four, that is equal to minus four. तो ये हमको हमारा दूसरा linear equation in two variable मिल चुका है। ये देखो, ये हमको हमारा दूसरा linear equation in two variable मिल चुका है। इसको दे देंगे हम लोग इक्वेशन नंबर टू।
इक्वेशन नंबर टू। तो यहाँ पे पहला लीनियर इक्वेशन, यहाँ पे दूसरा linear equation. Now let us solve this both equation by elimination method. And elimination method होगा हमारा, तो एलिमिनेशन मेथड में क्या करना पड़ता है आपको पता ही होगा, कोई भी एक वेरिएबल का कोएफिशिएंट सेम करना है, कोई भी एक वेरिएबल का कोएफिशिएंट सेम करना है। एंड सबसे अच्छी बात यहाँ पे ये है कि यहाँ पे अगर आप लोग देखोगे जो एक्स वेरिएबल है इसका कोएफिशिएंट ऑलरेडी सेम है। देखो यहाँ पे इक्वेशन नंबर वन को पहले देखो, एक्स वेरिएबल का कोएफिशिएंट क्या है, वन है, और इक्वेशन नंबर टू में भी देखो एक्स वेरिएबल का कोएफिशिएंट क्या है, वन है। तो वेरी गुड, कोएफिशिएंट सेम है। नाउ अभी हमको क्या करना है, क्या हम ये दोनों इक्वेशन को ऐड करें कि सब्ट्रैक्ट करें? देखो आप दिमाग लगाओ, अगर आपने इन दोनों को ऐड किया तो क्या हो जाएगा, ये x प्लस एक्स तो टू एक्स हो जाएगा, यानी कि एडिशन करने पे कोई एलिमिनेट नहीं होगा। और इसका नाम ही क्या है, एलिमिनेशन मेथड है, मतलब कोई एलिमिनेट होना चाहिए, यानी कि कोई डिलीट होना चाहिए, कोई निकल जाना चाहिए, एक वेरिएबल वहां से डिलीट होना चाहिए। लेकिन अगर हमने इक्वेशन वन और टू को ऐड कर दिया तो ये तो क्या हो जाएगा, ये तो फिर से क्या हो जाएगा कि यहाँ पे कोई एलिमिनेट नहीं होगा। और अगर इसलिए इसको हमको क्या करना पड़ेगा, सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा, क्योंकि दिमाग लगाओ ना, ये x माइनस एक्स क्या होगा, x minus x cancel out हो जाएगा एंड एलिमिनेट हो जाएगा, ठीक है। या सिंपल सी भाषा जो मैंने आपको टेक्निक दी है एलिमिनेशन मेथड की, वो टेक्निक क्या है कि हमको साइन को चेक करना है। तो ये जो x है इसकी साइन क्या है, प्लस है, ये जो x है इसकी साइन भी क्या है, प्लस है। तो जब साइन क्या होता है, दोनों का सेम होता है, तो साइन सेम होता है तो S for same, S for subtract, यानी कि हमको ये दोनों इक्वेशन को सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। सिंपल सी भाषा में जैसा आपको अच्छा लगता है वैसे एलिमिनेशन मेथड को करो, ठीक है। चलो तो अभी हम लोग सब्ट्रैक्ट करेंगे तो लिखते हैं यहाँ पे हम लोग subtracting equation number one and two, ठीक है, subtracting equation number one and two. तो इक्वेशन नंबर वन को मैं ऊपर लिख देती हूँ, that is x minus y, तो यहाँ पे लिखेंगे x minus y is equal to four. इसके नीचे इक्वेशन नंबर टू लिख देती हूँ, that is x minus two y is equal to क्या है हमारा, माइनस फोर है, ठीक है। और यहाँ पे देखो सब्ट्रैक्शन है, सब्ट्रैक्शन के टाइम पे क्या होता है आपको पता ही होगा कि जो नीचे हमारा इक्वेशन होता है उसके सारे टर्म्स के साइन चेंज हो जाएंगे। तो ये माइनस फोर है तो ये प्लस फोर हो गया, ये माइनस टू वाई है तो ये प्लस टू वाई हो गया, ये प्लस एक्स है तो ये माइनस एक्स हो गया। तो अब यहाँ पे देखो ये फोर प्लस फोर तो एट हो जाएगा, है ना, क्योंकि अब देखो ये माइनस साइन नहीं है अभी, ये चली गई भाई, लंदन चली गई है, ठीक है। तो फोर प्लस फोर क्या होगा, फोर प्लस फोर होगा हमारा एट। वैसे ही यहाँ पे क्या होगा, देखो ये माइनस है और ये प्लस है, तो माइनस प्लस क्या होता है, माइनस प्लस होता है माइनस, तो टू वाई माइनस वाई करेंगे तो हमको मिलेगा वन वाई, है ना।
दिमाग लगाओ, टू वाई माइनस वाई करो तो क्या मिलेगा, वाई मिलेगा, दैट इज वन वाई मतलब वाई मिलेगा। एंड ग्रेटर नंबर साइन यहाँ पे क्या है, तो यहाँ पे देखो ग्रेटर नंबर साइन हमारी क्या है, तो टू वाई हमारा बड़ा है, इसकी साइन क्या है, प्लस है, ठीक है, माइनस नहीं है। मैंने बोला ना ये वाली साइन अभी लंदन चली गई है, अमेरिका चली गई है, इसको तुम लोग ध्यान मत देना। तो यहाँ पे ग्रेटर नंबर साइन प्लस है तो प्लस ही होगा आंसर, और ये प्लस एक्स माइनस एक्स हो गया कैंसिल, ठीक है। यानी कि यहाँ पे देखो डायरेक्टली हमको वाई की वैल्यू मिल गई है, दैट इज एट, वाई की वैल्यू एक मिल गई है। तो अभी हम क्या बोलेंगे, पुट, यहाँ पे आप ऐसे बोल दो put y is equal to eight in equation number one, equation number one में पुट कर दो। तो यहाँ पे देखो ये हमारा इक्वेशन नंबर वन ही था, तो that is x minus y is equal to four, तो यानी कि x माइनस वाई के जगह पे हम लोग एट पुट करेंगे इज इक्वल्स टू फोर, ठीक है। तो दैट इज x, ये माइनस एट है वहां पे शिफ्ट हो जाएगा तो ये हो जाएगा plus eight, and four plus eight जो है that is equal to twelve, यानी कि हमको देखो y की वैल्यू मिली है एट और x की वैल्यू मिली है ट्वेल्व, ठीक है। मैं यहाँ पे भी इसको भी बॉक्स में डाल देती हूँ। तो आई थिंक आपका, अ, x और y का वैल्यू जो है वो भी सेम आया होगा, अगर आप साथ साथ में कर रहे हो तो, नहीं कर रहे हो तो कोई बात नहीं। तो यहाँ पे देखो x और y की वैल्यू मिल गई है, ठीक है। नाउ नेक्स्ट, और हुआ नहीं अभी तक। नाउ आगे क्या बोला है, find my perimeter and area. अब ये, ये रेक्टेंगल बोल रहा है, क्या बोल रहा है, मेरा पेरीमीटर और एरिया तो निकालो। तो यहाँ पे देखो हमने तो फॉर्मूला तो ऑलरेडी डिस्कस कर लिया था स्टार्टिंग में कि perimeter of rectangle is given by, uh, two into length plus breadth, है ना, और एरिया जो है that is length into breadth. तो यहाँ पे हमको क्या चाहिए कि ये जो हमारा रेक्टेंगल है ना, इसका हमको लेंथ और ब्रेथ चाहिए। अरे भाई अभी इसका लेंथ और ब्रेथ कैसे लाएँगे, अरे बाबा बाबा लेंथ और ब्रेथ कैसे लाओगे, बताओ बताओ। अरे सिंपल है यार, देखो ये हमारा, अ, मतलब कि आप क्या करो, ये जो x और y की वैल्यू मिली है, x की वैल्यू क्या मिली है, ट्वेल्व मिली है, और y की वैल्यू कितनी मिली है, एट मिली है, बरोबर एट मिली है। तो ये जो x और y की वैल्यू है ना, वो हम क्या करेंगे, सपोज करो ये वाला, ये वाला एक्सप्रेशन भी ले सकते हो या ये वाला एक्सप्रेशन भी ले सकते हो। अगर लेंथ निकालना है ना तो लेंथ देखो ये लेंथ होगा ना, अरे आप दिमाग लगाओ ना, ये लेंथ है, ये क्या है, रेक्टेंगल के लेंथ है, बरोबर। पहले लेंथ निकालेंगे, तो लेंथ निकालने के लिए क्या करेंगे, ये x और y की वैल्यू जो है आप क्या कर सकते हो, इस वाले एक्सप्रेशन में भी पुट कर सकते हो या फिर इस वाले एक्सप्रेशन में भी पुट कर सकते हो। तो क्या होगा, हमको लेंथ मिल जाएगा। और देखना किसी में भी पुट करो लेंथ सेम आएगा, आप टेंशन मत लो। जैसे कि सपोज करो ये वाला इजी लग रहा है, दैट इज इसमें हम लोग पुट करते हैं नाउ। तो यहाँ पे देखो लेंथ ऑफ जो रेक्टेंगल होगा, यहाँ पे मैं लिख देती हूँ, आप कंटिन्यू लिख देना। Now length is equal to, length जो होगा that is equal to four x minus y, four x minus y. तो यहाँ पे पुट करो, फोर एक्स की वैल्यू क्या है, देखो एक्स की वैल्यू ट्वेल्व है तो ट्वेल्व पुट की, माइनस वाई, वाई कितना है एट है, तो फोर इंटू ट्वेल्व करो, फोर ट्वेल्व होता है कितना होता है फोर्टी एट, हाँ फोर्टी एट माइनस एट, तो ये हो जाएगा फोर्टी, यानी कि लेंथ मिला फोर्टी। ओके, अगर आपने क्या किया होता, ये एक्स और वाई की वैल्यू जो है वो यहाँ पे भी पुट की होती ना इस वाले एक्सप्रेशन में, तो भी आपको लेंथ की वैल्यू फोर्टी ही मिलती।
क्योंकि opposite sides of rectangle are congruent and congruent तो मतलब सेम होगे ही होगे। आप चाहो तो यहाँ पे पुट करके देख सकते हो, ठीक है, लेकिन मैं नहीं करूंगी भाई, मैं क्यों करूं, तुम लोग करो, मेरे को तो विश्वास है, मेरे को तो ट्रस्ट है कि जब मैं इसमें पुट करूंगी तो 40 आएगा। तुम्हारी मर्जी, तुमको करना है तो करो, मेरे को क्या जाता है। चलो अभी हम निकालेंगे ब्रेथ। तो ब्रेथ जो होगा, ब्रेथ इज इक्वल टू, अब देखो इसमें भी पुट कर सकते हो या इसमें भी पुट कर सकते हो वैल्यू, क्योंकि ये ब्रेथ है, राइट, दिस इज ब्रेथ। तो आपको क्या करना है बताओ, जैसे कि यहाँ पे देखो, अब ये इजी है तो यहाँ पे मैं दोनों में पुट कर देती हूँ, ठीक है। जैसे कि देखो टू वाई है, तो वाई क्या है हमारा एट है, तो two into y means two into eight that is sixteen, यानी कि ब्रेथ सिक्सटीन मिलेगा। आप चाहो तो यहाँ पे भी पुट कर सकते हो, देखो एक्स की वैल्यू ट्वेल्व पुट करो तो ट्वेल्व प्लस फोर कितना होगा, ट्वेल्व प्लस फोर कितना होगा, सिक्सटीन होगा। बोला था ना ब्रेथ हमको सिक्सटीन मिलेगा, ठीक है। तो चलो यहाँ पे लिखते हैं breadth is equal to two y and that is equal to two, y की वैल्यू है हमारी, वाई की वैल्यू है हमारी एट, तो टू इंटू एट करेंगे तो सिक्सटीन, तो ब्रेथ मिल गया सिक्सटीन, लेंथ मिल गया forty. Now our next thing is what, हमको एरिया और पेरीमीटर निकालना है। तो चलो नीचे अभी जगह है तो नीचे यहाँ पे ना जगह की बहुत कमी है, माफी चाहती हूँ, लेकिन I know आप एडजस्ट कर लोगे, ठीक है। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा लाइन खींच के मैं यहाँ पे पेरीमीटर और एरिया आपके लिए निकालती हूँ, ठीक है। Now perimeter, perimeter of a rectangle, आप थोड़ा सा डिटेलिंग में लिखना, अच्छे से लिखना, मेरा इधर उधर हो रहा है, जैसे कि मैंने ऊपर लेंथ और ब्रेथ निकाला, बट आई होप आप कर सकते हो इतना। तो यहाँ पे देखो पेरीमीटर इज इक्वल टू, अरे यार लाइन तो सीधा आओ, एक मिनट, हाँ एक मिनट ऐसे कर देती हूँ, हाँ। Perimeter is given by two into bracket के अंदर होता है लेंथ प्लस ब्रेथ, ठीक है। तो that is equal to two bracket के अंदर लेंथ है हमारा फोर्टी प्लस ब्रेथ है हमारा सिक्सटीन, ठीक है, मुझे याद है तो मैंने फटाक से लिख दिया। तो that is equal to two, पहले ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे तो फोर्टी प्लस सिक्सटीन करेंगे तो ये हो जाएगा फिफ्टी सिक्स, ओके, तो fifty six and fifty six into two करेंगे, इसके बीच में मल्टीप्लाई साइन है, ये याद रखना। तो फिफ्टी सिक्स इंटू टू करो तो सिक्स टू जा होगा ट्वेल्व, फाइव टू जा टेन प्लस वन इलेवन, दैट इज एक सौ बारह। तो पेरीमीटर हमको मिला एक सौ बारह, ठीक है। Now let us come to area. तो we know that area of rectangle is given by length into breadth. तो लेंथ हमारा मिला है फोर्टी इंटू ब्रेथ मिला है हमको कितना, एट मिला है, राइट, नहीं नहीं सॉरी, ब्रेथ हमको सिक्सटीन मिला है, सिक्सटीन सॉरी, तो सिक्सटीन। तो अभी सॉल्व करेंगे इसको, दैट इज ये कितना होगा, सिक्स सिक्स फोर्टी होगा आई थिंक, सिक्सटीन इंटू फोर करो, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर एंड सिक्स, यस हाँ, तो सिक्स फोर्टी होगा क्योंकि ये जीरो भी लग जाएगा ना बाद में। हाँ, तो आई होप आपको मल्टीप्लीकेशन आता होगा, ऑब्वियसली आता ही होगा। तो यानी कि ये आंसर है। तो यहाँ पे perimeter is one hundred and twelve units and यहाँ पे हमारा एरिया हो जाएगा सिक्स फोर्टी स्क्वायर यूनिट्स होगा, क्योंकि एरिया है ना तो स्क्वायर यूनिट्स में हम लोग लिखेंगे, क्योंकि यहाँ पे सेंटीमीटर मीटर तो दिया नहीं है ना कुछ, हाँ तो यूनिट्स लगा दो लास्ट में। तो ये हो गया हमारा सेकेंड वन। I know थोड़ा सा बड़ा था लेकिन बहुत इजी था, मतलब इससे इजी क्वेश्चन तो कुछ नहीं होगा। जैसे कि यहाँ पे देखो, फिर से बता देती हूँ, ये एक रेक्टेंगल है, अगर ये रेक्टेंगल है तो इसके अपोजिट साइड इक्वल हो गए। तो ये जो एक्सप्रेशन था और ये जो एक्सप्रेशन था, इन दोनों को इक्वल दिखाया, और फिर जब सॉल्व किया तो पहला इक्वेशन मिल गया। उसके बाद नेक्स्ट क्या किया कि ये वाला जो आ, ये वाला जो एक्सप्रेशन है और ये वाला जो एक्सप्रेशन है वो इक्वल होगा क्योंकि opposite side of rectangle are congruent. Okay, तो इनको जब इक्वल दिखाया तो हमको दूसरा इक्वेशन मिला। जब दोनों इक्वेशन को सॉल्व किया एलिमिनेशन से तो एक्स और वाई के वैल्यू मिल गए थे, और वही एक्स और वाई के वैल्यूज हमने यहाँ पे पुट किए लेंथ और ब्रेथ निकालने के लिए, और जब लेंथ और ब्रेथ मिल गया तो पेरीमीटर और एरिया तो मिल ही जाएगा। ठीक है, आई होप आपको समझा होगा। चलो हम लोग करते हैं अभी थर्ड वन। तो चलो अभी हम लोग करते हैं थर्ड वन। तो यहाँ पे देखो ये हमारा लास्ट क्वेश्चन होगा आज का, आ, लेकिन इसके बाद जो फोर्थ फिफ्थ सिक्स्थ है वो हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे, ठीक है। लेकिन उससे पहले देखो ये सॉल्व करने से पहले अगर आप अभी तक टिके हुए हो सबसे पहले तो वेरी गुड। मैं सच बोल रही हूँ कि मुझे सच में आपके ऊपर बहुत प्राउड है कि अगर आप अभी तक ये वीडियो देख रहे हो, क्योंकि कुछ बच्चे क्या होते हैं कि थोड़े टाइम के लिए देखते हैं और भाग जाते हैं, ठीक है, क्योंकि उनका वो जो है ना क्या बोलते कंसिस्टेंट नहीं है वो, वो बस ऐसे ही हाँ चलो ठीक है देख लिया, एक दे, एक सम देख लिया, थोड़ा देख लिया, कंटाला आ रहा है, नहीं। लेकिन अगर आप अभी तक टिके हुए हो सबसे पहले तो मैं आपके लिए मतलब एक राउंड ऑफ अप्लॉज करना चाहती हूँ, ठीक है, वेरी गुड। और नेक्स्ट अभी यहाँ पे देखो जैसे कि आप बहुत मेहनत कर रहे हो ऑलरेडी, तो इसके लिए मैंने एक फैसला लिया है कि ये जो संडे है that is third July, third July को संडे है, ठीक है, और संडे को सात बजे, सात बजे हम लोग क्या करने वाले हैं, एमसीक्यू सॉल्व करने वाले हैं। यस, मैंने आपके लिए एक टेस्ट अरेंज किया है एमसीक्यू का, और वो जो टेस्ट है वो है चैप्टर नंबर वन सिमिलैरिटी का, ठीक है। तो सिमिलैरिटी लेसन को बहुत अच्छे से आप लोग पढ़ लो, मैंने ऑलरेडी सारे वीडियोस अपलोड किए हैं, तो सिमिलैरिटी लेसन जो है वो बहुत अच्छे से करके आना संडे को सात बजे, क्योंकि उसका एमसीक्यू टेस्ट होने वाला है। दस एमसीक्यू आपके सामने रखे जाएंगे, आपको उनका जवाब देना है and you will test yourself. आप खुद का टेस्ट लोगे, खुद को टेस्ट करोगे कि क्या मुझे ये चैप्टर अच्छे से आ रहा है कि नहीं। और हर एक एमसीक्यू के बाद क्या होगा कि मैं उसको आपको उसका आपको सोल्यूशन भी दूंगी विथ एक्सप्लेनेशन, ठीक है, आपको एक्सप्लेन भी करूंगी कि इस एमसीक्यू का क्या सही जवाब है और उसमें कॉन्सेप्ट कौन सा लगा है, वो सब मैं आपको बताऊंगी। तो बहुत अच्छा जरिया है ये, एक प्रैक्टिस सेशन मैंने आपके लिए ऑर्गेनाइज किया है, तो जरूर आना संडे को सात बजे, ठीक है, मिलके लाइव सेशन में धमाका करेंगे। चलो अभी हम लोग आज का थर्ड वन करते हैं। क्या दिया है देखो, क्वेश्चन को सबसे अच्छे से पढ़ो पहले तो, मैंने पहले भी बोला है कि ऐसे टाइप के क्वेश्चंस होते हैं ना, तब क्वेश्चंस को ज्यादा इंपॉर्टेंस दो, क्वेश्चंस को दो से तीन, तीन से चार बार पढ़ते रहो, ठीक है, आपको ऑटोमेटिकली समझ में आ जाएगा। क्या दिया है, द सम ऑफ, जैसे कि देखो सम मतलब क्या, एडिशन करना, वो तो मैंने स्टार्टिंग में ही बता दिया था। The sum of father's age and twice the age of his son is seventy. ये पहली कंडीशन लग, यहाँ पे देखो ये पहली कंडीशन है। अब ये पहली कंडीशन क्या है इसको देखो हम लोग मैथमेटिकल फॉर्म में देखेंगे, थोड़ा सा ठहर जाओ। नेक्स्ट क्या दिया है, if we double the age of the father and add it to the age of his son, the sum is 95।
Find their present ages. यानी कि यहाँ पे देखो, फिर से एक बार क्वेश्चन को रीड करते हैं। चलो फिर से रीड करते हैं। क्या दिया है? The sum of father's age and twice the age of his son is 70. If we double the age of the father and add it to the age of his son, the sum is 95. Find their present ages. देखो यहाँ पे ये क्वेश्चन को पढ़ते टाइम एक बात तो क्लियर है कि यहाँ पे किसका जिक्र हो रहा है, फादर का जिक्र हो रहा है और उसके सन का जिक्र हो रहा है। मतलब यहाँ पे दो लोग हैं, एक है फादर और एक है उसका सन। तो ये बहुत अच्छी बात है। और हमको फाइंड क्या करना है, वो दोनों का प्रेजेंट एज जो है वो फाइंड करना है। इतना तो क्लियर हो गया ना, हाँ, बाकी धीरे धीरे क्लियर होता रहेगा। तो सबसे पहले देखो हमको क्या करना है, जो फादर है और जो उसका बेटा है उनके प्रेजेंट एज फाइंड करने हैं। तो जो फाइंड करना है उसको हम लोग लेट लेते हैं। तो सबसे पहले हम लोग लेट ले लेते हैं, लेट हम लोग ले लेते हैं, let the present age of father be x year, ठीक है, let the present age of father of father be x year, क्योंकि ये क्या है, एक एज है, तो हमको यहाँ पे मान सम्मान से लिखना पड़ेगा एक्स ईयर्स, क्योंकि एज जो है वो ईयर्स में होते हैं, ठीक है। Let the present age of father be x year and, and his son age and his son present age, ठीक है, and his son's present age ऐसे लिखेंगे, एंड हिज, एक मिनट अच्छे से लिख देती हूँ, एंड हिज, क्या लिख रही हूँ ना मैं, हाँ, and his son's present age be y year, ठीक है, and his son's present age be y years. तो ये तो क्लियर हो गया कि हमने क्या लिया है, ये जो फादर है उसके फादर जो है उनका प्रेजेंट एज एक्स ईयर लिया है और जो उनका बेटा है उनका प्रेजेंट एज हमने वाई ईयर लिया है। चलो ये तो क्लियर हो गया। अब देखते हैं कि जो हमारी फर्स्ट कंडीशन है वो हमको क्या बोलना चाहती है, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे बाय फर्स्ट कंडीशन, क्योंकि फर्स्ट कंडीशन को मैथमेटिकली लिखने की बारी आ चुकी है। चलो फिर से रीड करते हैं फर्स्ट कंडीशन को। तो चलो देखते हैं फर्स्ट कंडीशन क्या है। क्या दिया है, the sum of father's age and twice the age of his son is 70। Okay, यहाँ पे देखो सम करना मतलब ऐड करना है, तो ये तो गारंटी है कि यहाँ पे कुछ एडिशन होने वाला है और एडिशन जो है वो दो लोगों के बीच में होता है। अब वो दो लोग जो है वो कौन है, चलो देखते हैं। तो यहाँ पे क्या लिखा है, the sum of father's age, और फादर्स एज हमने लिया है एक्स ईयर्स, तो यहाँ पे आएगा सम ऑफ फादर्स एज, तो एक जगह पे हम लोग एक्स लिख देंगे, ठीक है, the sum of father's age and twice the age of his son. जैसे कि देखो मैंने स्टार्टिंग में बताया था, ट्वाइस मतलब टू से मल्टीप्लाई करना, तो टू से किसको मल्टीप्लाई करना है, टू से हमको सन के एज को मल्टीप्लाई करना है। टू से हमको किसको मल्टीप्लाई करना है, सन के एज को मल्टीप्लाई करना है। तो यानी कि यहाँ पे क्या आएगा, टू और ये टू को हम लोग किससे मल्टीप्लाई करेंगे, सन के एज से, और सन का एज हमने लिया है y। अब देखो फिर से ये सेंटेंस को रीड करो, क्या दिया है, सम ऑफ, तो यहाँ पे देखो ये है हमारा सम ऑफ, ये है हमारा sum of, sum of what, sum of father age, तो ये देखो ये है फादर एज, ठीक है, तो sum of father age and twice the age of the son, तो ये देखो ये क्या है हमारा twice the age of the son, is what, is मतलब equal to, is what is 70, तो इज इक्वल टू 70 आएगा। देखो ये हमको हमारा पहला linear equation in two variable मिल चुका है। क्या बोला है फिर से पढ़ो एक बार, क्या बोला है, सम ऑफ, सम मतलब प्लस करना, किसका प्लस करना है, किसको ऐड करना है, तो सम ऑफ फादर एज, तो फादर एज है x and what, and twice the age of the son, तो twice the age of the son मतलब टू वाई हो जाएगा, क्योंकि ट्वाइस मतलब टू से मल्टीप्लाई करना। अब किसको मल्टीप्लाई करना है टू से, सन के एज को, तो टू वाई हो गया। तो sum of father's age and twice the age of the son is what, is मतलब equal to, is what is 70, तो यानी कि इज इक्वल टू 70। तो ये देखो हमको हमारा पहला linear equation in two variable मिल चुका है बाय फर्स्ट कंडीशन। तो आपको अगर कंडीशन को मैथमेटिकली लिखना आ गया तो मतलब जिंगा लाला जिंगा लाला जिंगा लाला, ठीक है। चलो लिखते हैं फिर से एक बार, मैं आपके सामने लिख देती हूँ, sum of father's age and twice the age of the son is equal to 70। वाह कितने आराम से लिखा, कितने आराम से और कितने शांति से लिखा है, पूछो मत। अब दे देंगे इसको इक्वेशन नंबर 1, क्लियर है, ठीक है। चलो अब हम देखते हैं सेकंड कंडीशन। सेकंड कंडीशन को थोड़ा सा रीड करेंगे और हम इसको मैथमेटिकली लिखने की कोशिश करेंगे। यहां से लगा के यहां तक हमारी सेकंड कंडीशन है। चलो रीड करते हैं क्या बोला है, if we double the age of the father, ओहो हो, यहाँ पे फादर के एज को डबल कर रहे हैं, चलो डबल करते हैं। तो यहाँ पे क्या बोला है, if we double the age of the father, ठीक है, जो फादर का एज है वो एक्स है, इसको डबल करना है तो डबल करेंगे तो ये टू एक्स हो जाएगा, ठीक है। चलो हमने फादर के एज को डबल कर दिया, okay. If we double the age of the father and add it to the age of his son, यानी कि जब हम क्या करेंगे, फादर के एज को डबल करेंगे और उसको क्या करेंगे, ऐड करेंगे। किसमें ऐड करेंगे, सन के एज में क्या करेंगे, ऐड करेंगे। तो यहाँ पे देखो फादर के एज को डबल किया, अब इसको हम क्या करेंगे, ऐड करेंगे। किसमें ऐड करेंगे, सन के एज में ऐड करेंगे, और सन का एज है वाई, तो सिर्फ वाई लिखेंगे, टू वाई मत लिखना, क्योंकि क्या बोला है, if we double the age of the father and add to age of his son, यानी कि फिर क्या करेंगे, ऐड करेंगे कहां पे, उसके सन के एज में ऐड करेंगे। तो दैट सम, दैट सम मतलब वो जो एडिशन है वो किसके इक्वल होगा, वो 95 के इक्वल होगा। मतलब ये जो एडिशन है वो किसके इक्वल होगा, वो 95 के इक्वल होगा। ये हमारी सेकेंड कंडीशन है जिसको हमने मैथमेटिकल फॉर्म में लिख दिया है।
क्या बोला है यहाँ पे, फिर से एक बार पढ़ने की कोशिश करो और उसको मैथमेटिकली लिखने की कोशिश करो। क्या बोला है, क्या बोला है, क्या बोला है, ध्यान से सुनना। क्या बोला है, if we double the age of the father, तो हमने क्या किया, फादर का एज है एक्स ईयर, तो उनको डबल कर दिया, तो यहाँ पे टू एक्स हो गया। तो क्या बोला है, if we double the age of the father and added to, add मतलब प्लस करना, and added to, added to age of his son, यानी कि हम क्या करते हैं, जब फादर के एज को डबल करते हैं और उसको फिर क्या करते हैं, ऐड करते हैं किसमें, उसके सन के एज से ऐड करते हैं। तो सन का एज है वाई, तो वाई लिख दिया। तो वो जो सम है, सम मीन्स कौन सा सम, ये वाला सम, एडिशन वाला सम है, तो वो जो सम है वो किसके इक्वल होगा, वो हो जाएगा 95 के इक्वल। मतलब ये जो सम है वो किसके इक्वल होगा, 95 के इक्वल होगा। ऐसी हमारी कंडीशन नंबर 2 है। समझ में आया? ठीक है, अगर नहीं समझ में आया तो एक लास्ट बार लिख रही हूँ, उसके बाद आप अपना देख लो, ठीक है। मैं तो लिख रही हूँ भाई, लास्ट बार लिख रही हूँ। चलो यहाँ पे अभी लिखते हैं हम लोग बाय कंडीशन 2। तो यहाँ पे लिखेंगे बाय सेकेंड कंडीशन। तो सेकेंड कंडीशन क्या बोल रहा है, फिर से एक बार आपके सामने मैं लिख देती हूँ, क्या बोल रहा है, if we double the age of the father and add it to, add it to age of his son, तो दैट सम, ये जो सम होगा वो किसके इक्वल होगा, that is equal to 95। Yes, and ये हो गया हमारा second equation and we are almost done. हम ऑलमोस्ट मतलब होने ही वाला है, क्योंकि जब ये दो इक्वेशन मिल जाते हैं ना तो आपको एलिमिनेशन मेथड तो आता ही है यार, एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व करो, एक्स और वाई की वैल्यू निकालो, और एक्स और वाई, एक्स और वाई मिल गया मतलब क्या मिल गया, फादर का प्रेजेंट एज मिल जाएगा और सन का भी प्रेजेंट एज मिल जाएगा, बात खत्म। यस, चलो अभी सॉल्व करते हैं। एलिमिनेशन मेथड में क्या होता है, जैसे आपको पता है कोई भी एक वेरिएबल का कोएफिशिएंट आप क्या करो, सेम करो। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे बताओ, किसका, कौन से वेरिएबल का कोएफिशिएंट सेम करना चाहते हो, क्योंकि यहाँ पे वेरिएबल के कोएफिशिएंट्स अलग अलग है, बरोबर। यहाँ पे देखो इक्वेशन नंबर 1 में एक्स वेरिएबल का कोएफिशिएंट 1 है और इक्वेशन नंबर 2 में एक्स वेरिएबल का कोएफिशिएंट 2 है, तो एक्स वेरिएबल के कोएफिशिएंट अलग अलग है, वैसे ही वाई वेरिएबल के कोएफिशिएंट भी अलग अलग है। तो you have to decide, it is up to you कि आपको कौन से वेरिएबल का कोएफिशिएंट सेम करना है। तो मेरा मन कर रहा है वाई का जो कोएफिशिएंट है ना वो हम सेम करें, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे जो वाई वेरिएबल है इक्वेशन नंबर 1 में, इसका कोएफिशिएंट क्या है, 2 है, तो मतलब हमको यहाँ पे 2 की जरूरत है। अगर हमको यहाँ पे 2 मिल गया तो जिंगा लाला वाई वेरिएबल के कोएफिशिएंट सेम हो जाएंगे। तो यहाँ पे 2 लाने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, ये पूरा इक्वेशन जो 2 है ना उसको 2 से मल्टीप्लाई करने का, अ, 2 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इक्वेशन नंबर 2 को मल्टीप्लाई करेंगे किससे, 2 से, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा सा हम लोग लिख भी देंगे, यहाँ पे लिख देते हैं multiplying equation number 2 by 2। तो multiplying equation number Equation two by two. तो चलो टू से मल्टीप्लाई करो, मैं यहाँ पे टू से मल्टीप्लाई करूंगी, ठीक है। ये थोड़ा सा मैं अपने लिए लिखती हूँ। तो multiplying equation two by two on both side, ये भी याद रखना दोनों तरफ मल्टीप्लाई होगी ऑन बोथ साइड। तो चलो एक मिनट, चालू किया है ना, हाँ चालू है। तो यहाँ पे देखो टू से मल्टीप्लाई करेंगे, टू इंटू टू एक्स कितना होगा, टू इंटू टू एक्स होगा फोर एक्स, ठीक है, प्लस यहाँ पे टू इंटू वाई कितना होगा, टू इंटू वाई होगा two y, and that is equal to two into ninety five करना पड़ेगा। तो चलो करते हैं नाइन्टी फाइव इंटू टू, तो फाइव टू जा हो जाएगा टेन, नाइन टू जा हो जाएगा एटीन प्लस वन नाइनटीन, तो वन नाइनटी आया। चलो कोई बात नहीं, वन नाइनटी लिख देंगे, ज्यादा हार्ड नहीं होगा, don't worry, it will be easy. Just, uh, आपको क्या करना है, जस्ट सॉल्व करते रहो एंड खुद पे कॉन्फिडेंस रखो, सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। चलो ये हो गया। तो देखो ये जो इक्वेशन नंबर टू है that, uh, that became equation number three, वो इक्वेशन नंबर थ्री में बदल गया है क्योंकि टू से मल्टीप्लाई किया ना हमने इसलिए, तो ये इक्वेशन नंबर थ्री हो गया। तो टू जो है वो इक्वेशन नंबर थ्री हो गया है। तो अभी जो हमारे मेन दो इक्वेशन है वो कौन से है, एक है हमारा इक्वेशन नंबर वन, इसमें हमने कोई भी छेड़छाड़ी नहीं की है। इक्वेशन नंबर टू जो है वो इक्वेशन नंबर थ्री बन चुका है, तो ये हमारा दूसरा मेन इक्वेशन है। अब ये दोनों इक्वेशन में क्या करेंगे, ऐड करेंगे कि इनको सब्ट्रैक्ट करेंगे, तो वो आ जाता है हमारा नेक्स्ट स्टेप एलिमिनेशन मेथड का। और वो स्टेप क्या है कि you have to check the sign. जैसे कि यहाँ पे देखो ये जो हमारा टर्म है और ये जो टर्म है, ये दोनों टर्म्स के हम लोग साइन, साइन को क्या करेंगे, चेक करेंगे। वाई? बिकॉज ये दोनों, uh, हमने वाई वेरिएबल का कोएफिशिएंट सेम किया है, राइट। तो ये दोनों जो टर्म है वो एग्जैक्टली सेम होंगे और इनके साइन क्या है, इनके साइन भी सेम है, प्लस प्लस है। तो जब साइन सेम होते हैं तो हम करते हैं सब्ट्रैक्ट, क्योंकि सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। तो इमेजिन करो ना, ये टू वाई टू वाई उड़ जाएगा, सब्ट्रैक्शन के टाइम पे क्या होगा, ये टू वाई टू एलिमिनेट हो जाएगा। अगर ऐड करेंगे तो टू वाई टू वाई तो फोर वाई हो जाएगा ना, ऐसे इमेजिन भी कर सकते हो आप लोग। तो हम क्या करेंगे, इसको इक्वेशन नंबर वन और थ्री को सब्ट्रैक्ट करेंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे subtracting equation one, subtracting equation number one by three, ठीक है। अब देखो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इक्वेशन नंबर थ्री और इक्वेशन नंबर वन को देखो। इक्वेशन नंबर थ्री का ये जो राइट हैंड साइड है इसमें वन नाइनटी नंबर है और इक्वेशन नंबर वन के राइट हैंड साइड में सेवेंटी है, तो वन नाइनटी बड़ा होता है ना, तो हम क्या करेंगे, इक्वेशन नंबर थ्री को ऊपर लिखेंगे और इक्वेशन नंबर वन को इसके नीचे लिखेंगे, ठीक है। ऐसा भी आप कर सकते हो, यानी कि इक्वेशन नंबर थ्री को हम ऊपर लिखेंगे, that is four x plus two y is equal to one ninety, और इक्वेशन नंबर वन को इसके नीचे लिखेंगे, that is x plus two y is equal to seventy, ठीक है। आप ऐसे भी लिख सकते हो, या आप बोलोगे यार ऐसा क्यों लिखा मैम आपने, दीदी आपने ऐसा क्यों लिखा, हम लोग को कंफ्यूज कर रहे हो आप। अरे आप ऐसे भी लिख सकते हो, आप चाहो तो इसको ऊपर रहने दो, इसको नीचे लिखो, इसमें कोई इशू क्रिएट नहीं होगा, आपका कुछ रॉन्ग नहीं हो रहा है, ठीक है। बट मैं मेरे मतलब क्या होता है ना, कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिसको वन नाइनटी बड़ा है, दीदी तो उसको ऊपर लिखो ना, उस इक्वेशन को ऊपर लिखो आप। तो अगर आपने इसको ऊपर लिखा और इसको नीचे लिखा तो भी चलेगा, आप नॉर्मली सॉल्व करते रहो, आंसर सेम आएगा। लास्ट के जो आंसर है ना वो लेकिन सेम आने चाहिए, ठीक है, ये याद रखना। और सेम आएंगे भी, ऐसा नहीं कि आपने अगर ऊपर नीचे ऐसा किया है तो सेम बदल जाएगा, कुछ नहीं बदलता है, ठीक है। चलो अभी सॉल्व करो इसको। तो माइनस साइन है क्योंकि सब्ट्रैक्ट करना है, तो as you all know subtraction के टाइम पे नीचे जो इक्वेशन है उसके सारे टर्म्स के साइन चेंज हो जाएंगे। तो ये प्लस सेवेंटी है तो ये माइनस सेवेंटी, ये प्लस है तो ये माइनस, ये भी प्लस है तो ये माइनस। अब सॉल्व करो, वन नाइनटी माइनस सेवेंटी करेंगे तो मिलेगा हमको वन ट्वेंटी, ठीक है। ये देखो ये plus two y minus two y हो गया एलिमिनेट। एलिमिनेट मतलब, एलिमिनेट मतलब रिमूव हो जाता है, डिलीट, डिलीट, खत्म, खल्लास, तो ये खल्लास हो गया। अब फोर एक्स माइनस एक्स करेंगे तो मिलेगा थ्री एक्स, है ना, फोर एक्स माइनस एक्स होगा थ्री एक्स। अब सॉल्व करो इसको, that is x is equal to ये वन ट्वेंटी, ये मल्टीप्लाई में थ्री है, नीचे आ जाएगा डिवाइड में three, that is x is equal to three one जा थ्री फोर जा ट्वेल्व, थ्री जीरो जा zero, that is x is equal to forty. और याद करो कि ये एक्स क्या है, याद करो वो पल, याद करो जब आपने लेट लिया था, लेट क्या लिया था, एक्स क्या है, अरे एक्स तो फादर की एज है, हाँ यानी कि जो हमारे फादर साहिबा है वो साहिबा बरोबर बोला ना, सॉरी साहिबा कैसे होगा, साह, साहब होता है ना, जो फादर साहब है वो फोर्टी इयर्स के है। अब उनके जो पुत्र है वो कितने साल के हैं, चलो देखते हैं। तो हम क्या करेंगे, ये जो फोर्टी जो है वो किसी एक इक्वेशन में पुट कर लेंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे हम put x is equal to forty in which equation, कोई भी इक्वेशन में पुट करो, आपके पास तीन इक्वेशन है, इक्वेशन नंबर वन टू थ्री, जिसमें पुट करना है करो बिंदास। तो हम इक्वेशन नंबर वन में ही पुट करेंगे, वही ज्यादा ठीक लग रहा है, ठीक है। तो इक्वेशन नंबर वन में पुट करेंगे, पहले इक्वेशन नंबर वन को पूरा अच्छे से लिख दो। तो यहाँ पे है x plus two y is equal to seventy, ये इक्वेशन नंबर वन है, ठीक है। Now let us put the value of x in this equation. तो x की वैल्यू है फोर्टी, तो x की जगह पे फोर्टी लिखेंगे, plus two y is equal to seventy. अब यहाँ पे ये टू वाई इधर ही रहने दो, ये जो प्लस फोर्टी है इस तरफ शिफ्ट हो जाएगा, तो ये हो जाएगा minus forty, that is two y is equal to seventy minus forty होता है thirty, yes that is y is equal to thirty. और ये मल्टीप्लाई में टू है, यहाँ पे आ जाएगा तो ये डिवाइड में टू हो जाएगा। ओके, कुछ बच्चे को ऐसा इतना गुस्सा आ रहा होगा ना, दीदी कुछ ज्यादा ओवर एक्टिंग तो नहीं कर रहे हो आप आज? हाँ आज थोड़ा मन हो रहा है ओवर एक्टिंग का, तो ओवर एक्टिंग ही सही, बट ठीक है ना, अभी करने दो यार, तो जिंदगी एक ही तो जिंदगी मिली है यार, <laughs> ठीक है। तो यहाँ पे देखो थर्टी का हाफ क्या होगा, पंद्रह होगा, या आप इसको नॉर्मल तरीके से डिवाइड कर लो, टू वन जा टू, टू वन जा टू, वन बचेगा, टू फाइव जा टेन, यानी कि फिफ्टीन। तो यानी कि हमको y की वैल्यू मिली फिफ्टीन। और ये y कौन है वो याद करो, वो पल जब हमने लेट लिया था y, y जो है वो तो हमारे सन का एज है, सन नहीं वो वाला सन नहीं, वो पुत्र वाला सन, ठीक है।
तो यहाँ पे हमको मिल गया है, देयरफॉर आप फाइनल आंसर लिख देना लास्ट में, therefore the present age of father, the present ages of, ages लिखना क्योंकि दो एजेस है ना, मतलब दो लोगों का एज है ना, द, द प्रेजेंट, क्या बोल रही हूँ, the present ages of father and his son, and his son is what, is 40 years and 15 years. Okay, पुत्र जो है वो 15 साल के हैं एंड 40 इयर्स रिस्पेक्टिवली। अब ये रिस्पेक्टिवली वर्ड क्यों यूज किया है, क्योंकि बच्चा यहाँ पे देखो ये जो फादर है उसका एज होगा 40 इयर्स बिकॉज दे बोथ, वो दोनों स्टार्टिंग में है फर्स्ट फर्स्ट, एंड जो सन है उसका एज क्या होगा 15 इयर्स। ओके, फादर का 40, सन का 15, इसलिए रिस्पेक्टिवली। तो the present ages of father and his son is 40 years and 15 years respectively. या लास्ट के कुछ सेंटेंस जो अपने मर्जी से भी आप बना के लिख सकते हो, जैसे कुछ बच्चे ऐसे लिखेंगे the present age of father is 40 years and present age of his son is 15 years, ऐसे भी कुछ लिख सकते हैं, वो आपके ऊपर कंप्लीटली डिपेंड करता है, ठीक है। तो इसी के साथ हमने थर्ड वन भी सॉल्व कर लिया। आई होप आपको आज थोड़ा सा मजा आया होगा, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में हमें बाकी के क्वेश्चंस करेंगे। संडे को लाइव सेशन जरूर ज्वाइन करना और सिमिलैरिटी चैप्टर को अच्छे से रिवाइज करके आना, ठीक है। संडे को, संडे को मिलते हैं लाइव। एंड टिल देन अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर लेना, शेयर कर लेना, सब्सक्राइब कर लेना अपने फ्रेंड्स लोग के साथ। टिल देन बाय। Telegram Telegram group join कर लेना। Okay, bye and take care बच्चा बाटी।